Hello friend, good morning, कैसे हैं आप लोग? Welcome back to my channel. तो फ्रेंड, मॉर्निंग की टाइम है, दिन है सैटरडे और मैं नहा धोकर आ गई हूँ मंदिर में पूजा करने के लिए। और फ्रेंड, सैटरडे के दिन बहुत लोग मतलब कहते हैं कि काला कपड़ा डाला जाता है, पर अपने मानने मनाने की है, सब लोग तो अपने हिसाब से ही चलते हैं, जिसकी जैसी सोच है। तो फ्रेंड, मैं यहाँ पे येलो कलर का कपड़ा डाली हूँ, येलो और पिंक कलर का। मैं ब्लैक ज़्यादा नहीं पहनती हूँ, ना मेरे मिस्टर ही पहनते हैं, क्योंकि काला रंग आप लोगों को भी पता है कि अशुभ रंग है। और मुझे किसी ज्योतिष ने भी बोला था कि हम पति पत्नी काला कपड़ा ना ही पहने तो अच्छा है हम लोगों के लिए, क्योंकि काला कपड़ा तो जहाँ भी पहन के रहो वहाँ शुभ ही होता है। तो इसके लिए हम लोग काला नहीं पहनते हैं और काला पहनते भी हैं तो बस एक चीज़ का इस्तेमाल करते हैं, या तो ऊपर का चीज़ काला रहेगा तो नीचे का चीज़ काला रहता है। पूरा ऊपर नीचे हम लोग एकदम सेम टू सेम काला नहीं, वो भी प्लेन प्लेन एकदम काला होता है, वो वाला काला नहीं पहनते हैं। काला में थोड़ा बहुत रहेगा उसमें ज़रूर इसका मिक्स रहेगा, तो कोई फ्लावर रहेगा, कोई छाप वगैरह रहेगा, तो ऐसा हम लोग काला पहनते हैं। तो फ्रेंड, पूजा वूजा करने के बाद मैं आ गई हूँ किचन में और किचन में मैं बना रही हूँ डोसा। नाश्ते में मैं डोसा बना रही हूँ और जैसे कि आप लोगों को बहुत बार बता चुकी हूँ कि मेरे बच्चों को डोसा बहुत पसंद है, तो उन लोगों को डेली बना के डोसा, इडली और ढोकला वगैरह वगैरह जो नाश्ता रहता है हल्का फुल्का, ये मेरे बच्चों को डेली बना के दो तो एक भी दिन मना नहीं करेंगे कि नहीं हम लोगों को ये रोज़ रोज़ क्यों देते हो। तो मेरे तीनों बच्चों को ये सब बहुत पसंद है। तो फ्रेंड, मैं अपने लिए चाय छान रही हूँ और नाश्ता निकाल रही हूँ, क्योंकि मिस्टर ऑफिस चले गए हैं नाश्ता वगैरह करके, और आदि भी नाश्ता कर चुके हैं। आयुष अभी सोए हैं, सैटरडे था तो मैंने उनको फोर्स नहीं की जगाने के लिए। मैं सोची आज छुट्टी है तो क्या परेशान करने का, सुबह सुबह सोने दो, सो के उठेंगे तो नहाएंगे, नाश्ता करेंगे। और यहाँ पे मैंने दही मतलब दूध गर्म करके दही डाल के रख दिया है, इसको जमावन डाल के रख दिया है दही बनने के लिए। और नाश्ता मेरा अभी रेडी हो गया है, आप लोग आइए हमारे साथ नाश्ता कर लीजिए। तो नाश्ते में है चटनी, डोसा और कड़क चाय। तो अभी मैं जब तक चाय नहीं पीती हूँ फ्रेंड, मुझे कोई भी काम करने में मन नहीं लगता है, पहले चाय पी लेती हूँ तो मैं कोई काम करती हूँ। तो फ्रेंड, आप लोग बताइएगा आप लोग कहाँ से मेरी वीडियो देख रहे हैं, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और चैनल पे न्यू है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। वीडियो अच्छी लगती है तो एक लाइक एक शेयर ज़रूर कीजिएगा अपने फैमिली और फ्रेंड में, मुझे जानकर बहुत अच्छा लगेगा, बहुत खुशी मिलेगी।
तो चलिए हम पहले नाश्ता कर लेते हैं। और आदि देखिए अपना फुटबॉल लेके हमेशा इधर उधर घर में मस्ती करते रहते हैं। और यहाँ पे मैं लगा रही थी वीडियो अपनी, क्योंकि वॉच टाइम तो पूरा हो नहीं रहा है तो मैं न्यू आईडी बनाई हूँ, उसी से मैं अपनी वीडियो को लगा रही थी वॉच होने के लिए। और फ्रेंड आप लोग फुल वीडियो देखिएगा, बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो है। और मैं आज अपने किचन की क्लीनिंग कर रही थी तो मेरे किचन में से एक चीज़ मिली है जो मैंने कभी सोचा नहीं था। और आप लोगों को इसी वीडियो में वो देखने को मिलेगा। आप लोग देखकर बताइएगा कि ये क्या चीज़ है। मैं तो देखकर एकदम शौक हो गई मतलब अचकित हो गई जो होते हैं ना एकदम सब, एकदम क्या बोलते हैं उसको मतलब आश्चर्य रह गई। मैं समझ ही नहीं पाई कि ये क्या चीज़ है और कैसे आ गया इस जगह किचन में, जहाँ पे आना आना भी नहीं चाहिए। तो फ्रेंड कभी कभी होता है ना कि हम जो सोचे नहीं रहते वो हमारे आँखों के सामने आ जाता है और वो दिख जाता है। तो फ्रेंड यहाँ पे मैं नाश्ता कर लेती हूँ, इसके बाद फिर मैं बाकी का काम करती हूँ। और आज मैं बाल धोई थी, जैसे कि आज सैटरडे है, बाल धोना नहीं चाहिए था, पर आज मैं वॉशरूम की सफाई की, क्लीनिंग की अपने टॉयलेट का। तो मैं सोची कि जब तक बाल नहीं धो तब तक ऐसा लगता है कि नहाए नहीं हो। तो सैटरडे को बाल धोते हैं फ्रेंड, तो कहते हैं सैटरडे को बाल धोया नहीं जाता है, लोग कहते हैं। लेकिन अगर आपको मजबूरी है बाल धोना तो अपने शैम्पू में थोड़ा सा दही मिला लो तो शुभ हो जाता है, फिर कोई ऐसा ये नहीं होता है, फिर सही रहता है। और यहाँ पे मैं आप लोगों से शेयर कर रही हूँ फ्रेंड मसाला भिंडी। तो मसाला भिंडी को मैंने थोड़ा सा बड़ा बड़ा साइज़ में धोकर कट कर लिया था और बेसन और कॉर्नफ्लावर और रेगुलरी मसाले नमक वगैरह डाल के मैंने भिंडी में सूखा भिंडी को मिक्स कर लिया था पहले उसमें। और उसके बाद मसाला रेगुलरी जो मसाले होते हैं, जो कच्चे मसाले और जो भुने हुए मसाले, जो पाउडर मसाले होते हैं, ये सबको मैंने पीस के अच्छे से मिक्स करके तड़का लगा के भून लिया है। भूनने के बाद गर्म पानी डाल दिया है, पक गया है। अभी हम यहाँ पे पका ढक देंगे पकने के लिए थोड़ी देर। और जब आधा ग्रेवी हमारी पक जाती है उसमें जो फ्राई भिंडी है इसको ऐड कर दीजिए। बहुत अच्छी, बहुत टेस्टी बनती है और बहुत झटपट बन जाती है, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। और मेरे बच्चों को तो ये बहुत पसंद है। ऐसे भुजिया मेरे बच्चे जितना पसंद से नहीं खाते हैं फ्रेंड, उतना पसंद से अगर मसाला भिंडी फ्राई करके बना दो ना तो उंगलियां चाटते रह जाते हैं, बोलते हैं मम्मी डेली बनाया करो ना, बहुत अच्छी लग रही है। लेकिन अभी फ़िलहाल में भिंडी मार्केट में महंगी मिल रही है तो डेली तो नहीं बनता है, लेकिन हाँ बनता रहता है। <laughs> और ये फ्रेंड मैं शाम को बनाई थी भिंडी मसाला की रेसिपी।
तो यहाँ पे खाना वगैरह बनाने के बाद किचन प्लेटफॉर्म साफ़ कर ली थी, वही आप लोगों को दिखा रही थी। और ये मॉर्निंग की वीडियो है, जो फ्रिज की क्लीनिंग की वीडियो है फ्रेंड, इसी में आप लोगों को कुछ देखने को मिलेगा। तो फ्रिज को मैं ना मेरा फ्रिज एकदम कुछ दिनों से बहुत बिखरा हुआ था तो मैंने यहाँ पे फ्रिज को मैंने साफ़ करके और जितना सामान है वो मैंने पूरा सेट कर दिया है। और जो खुले पैकेट हैं, मसाले हैं, जो खाने पीने का जो भी चीज़ है खुला खुला जो हम यूज़ करते हैं तो फिर सोचते हैं कहाँ रखे कहाँ रखे, कीड़े ना लग जाए, ये ना लग जाए, वो ना लग जाए तो उसको मैं फ्रेंड फ्रीज और फ्रीज़र में रखती हूँ। इसमें रखने से एक ही फ़ायदा होता है कि हमारे जो खुले मसाले होते हैं या आ, या कोई भी चीज़ होती है तो उसमें कीड़े नहीं जाते हैं और उसको एक स्पंज करके उसमें थैली को स्पंज करो और, और चाहे कोई क्लिप लगा दो अगर क्लिप है तो और उसको फ्रीज में या फ्रीजर में रख दो आपका सामान कभी सालों साल चलेंगे लेकिन कभी ख़राब नहीं होंगे। तो फ्रेंड ये है वो चीज़ जो अब मैं आप लोगों को बता रही थी ये आप ये जो ऊपर का ड्रॉवर मैं आपको दिखाई किचन का उसमें से ये मिला और वहाँ पे मैं बर्तन स्टोर करके रखी थी। तो वहाँ पे ये दो अंडे मिले हैं। ये अंडा छिपकली का है या सांप का है मुझे नहीं पता। आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा क्योंकि ये अंडा मैं पहली बार अपनी लाइफ में देख रही हूँ। जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में बताया था फ्रेंड कि मेरे बैक में बहुत पेन हो रहा था और पेन हो रहा था जहाँ पे किडनी होती है वहाँ पे पेन हो रहा था। तो मैं आज हॉस्पिटल गई थी और वहाँ पे मैं सोनोग्राफी निकलवा कर आई हूँ। रिपोर्ट आया है लेकिन अभी मालूम नहीं पड़ा है। अगली वीडियो में ज़रूर मैं आप लोगों से शेयर करूँगी।
हेलो फ्रेंड, गुड आफ्टरनून। तो दोपहर के दोपहर के क्या शाम के चार बज गए हैं और अब भी मैं जस्ट खाना वाना खाई और बहुत आज किचन का बहुत क्लीनिंग थी, क्लीन करने लगी और बहुत लेट हो गया, बैक में बहुत पेन हो रहा है। सोची वीडियो का एंड कर देती हूँ। वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, फैमिली और फ्रेंड में शेयर कीजिएगा और जो इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किए प्लीज़ वहाँ पे फॉलो कर लीजिए। वहाँ की आईडी है kusum chauhan 2002 और <clears throat> चैनल पर न्यू है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिलता रहे। Thank you so much for watching. Bye bye, take care all guys, love you, bye.